Hello students, ITI electrical Gyan यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों को electrician ट्रेड का थ्योरी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वह बताने जा रहा हूं। और इससे पहले जो है आप लोग part one, part two, part three जो है इसका वीडियो जो है देख चुके हैं। और जो स्टूडेंट्स नए हैं, नहीं देखे हैं, तो आप लोग जो है वह वीडियो देख लें। आपको थ्योरी में जो स्टार्टिंग से आपका जो निमी का क्वेश्चन है वह दिया हुआ है और CBT Exam में जो आपको क्वेश्चन पूछा जाता है वह जो है निमी से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप लोग जो है पीछे का भी सभी सेट देख लें और यह चार नंबर सेट जो है इस सेट को भी जो है आप लोग देखें। यह पार्ट फोर जो है आपका है और यह जो है आप लोग जो 2023 में एग्ज़ाम देंगे उसके लिए आपको महत्वपूर्ण होगा। और यदि आप कोई Competitive Exam देने के लिए जाते हैं, कोई जॉब के लिए आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो वहाँ पर भी आपको electrician व्यवसाय से पूछे जाने वाले प्रश्न में आपको इसमें से जो है प्रश्न मिल सकता है। आपका चाहे electrician हो, वायरमैन हो। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं वीडियो को और आपको जो है एक एक क्वेश्चन करके हम आपको बताते हैं। यह देखिए आपका 27 नंबर का क्वेश्चन है। इससे पहले सेट में जो है 26 तक जो है मैं आपको बता चुका हूँ। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है, देखिए which type of soldering method is used for servicing and repairing work. Servicing और रिपेयरिंग कार्य के लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग विधि प्रयोग की जाती है। पहला में ऑप्शन है आपका, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है डीप सोल्डरिंग, दूसरा है soldering with a flame, C में है आपका सोल्डरिंग विथ सोल्डरिंग गन और डी में है soldering with a soldering iron. तो यहाँ पर मैं देखिए आपका है सर्विसिंग और रिपेयरिंग। सर्विसिंग और रिपेयरिंग कार्य के लिए जो यूज किया जाता है उसमें आपका है soldering with soldering gun. Soldering gun के साथ जो है सोल्डरिंग, यह जो है आपका सही आंसर है आपका 28 में। What is the use of deep soldering method. Deep soldering विधि का उपयोग क्या है। ए में आपका ऑप्शन है सॉफ्ट सोल्डरिंग, नर्म सोल्डरिंग। बी में ऑप्शन है piping and cable soldering, piping और सोल्डरिंग। सी में ऑप्शन है आपका soldering miniature component on PCB, PCB में छोटे भागों को सोल्डरिंग। डी में सोल्डरिंग सेंसिटिव इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स, संवेदनशील विद्युत भागों की सोल्डरिंग। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन पूछ रहा है, इसको आपको ध्यान देना है मेन चीज़ की deep soldering method. Deep soldering method जो है इसका उपयोग जो है आपको क्या है, कहाँ पर में इसका उपयोग किया जाता है, कहाँ पर में इसका यूज होता है, उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो डीप सोल्डरिंग मेथड जो है यह देखिए आपका जो soldering miniature components on PCB, PCB में छोटे भागों की सोल्डरिंग, यहाँ पर में आपका जो है डीप सोल्डरिंग का यूज किया जाता है। तो सही आंसर हो गया आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका name the part marked X of belted UG cable. Belted भूमिगत केबल में एक्स से इंगित भाग का नाम क्या है। यहाँ पर मैं देखिए आपका जो है एक्स जो इंगित किया गया है इसके बारे में पूछा जा रहा है कि यह जो है किस भाग को इंगित कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपका इस भाग को जो है दिखा रहा है। आपके पास में ऑप्शन है ए में जूट फाइलिंग, बी में है आपका आर्मरिंग और सी में है लेड सीथेड और डी में है पेपर इंसुलेशन। यह चार ऑप्शन है आपका। इसमें से आपको देखिए लेयर जो है, पिछले सेट यदि आप देखे होंगे तो मैं उसमें बताया था कि आप जो है अंडरग्राउंड केबल यूजी केबल में जो है कैसे याद रखेंगे कौन कौन सा जो है लेयर होता है, तो उसे आपको जो है पिछले सेट अगर देखे हैं तो समझ में आ गया होगा। वैसे आपका जो यहाँ पर मैं पूछ रहा है जो एक्स भाग है वह जो है आपका लेड सीथेड का भाग है, या सी आपका जो है इसमें सही आंसर है, इसका आंसर सी होगा। ऐसे याद रखने के लिए आपको फिर से एक बार हम बता देते हैं, इसमें ध्यान रखिए आपको इसको एस ए बी सब एल पी सी इसको याद रखने के लिए हम बताए थे पिछले सेट में, इसके हिसाब से आप याद रखेंगे तो इसमें जो है सर्विंग, उसके बाद आर्मरिंग, उसके बाद बेडिंग, उसके बाद लेड सीथेड और पेपर इंसुलेशन और सी जो है आपका कंडक्टर। यह जो है आपका छः लेयर है। सबसे अंदर का लेयर जो है ये आपका एक नंबर सी, उसके ऊपर का लेयर जो है आपका पी पेपर इंसुलेशन दो नंबर में, ये एक नंबर हो गया, ये दो नंबर हो गया और ये तीन नंबर लेयर होता है और ये चार नंबर लेयर होता है और ये पाँच नंबर लेयर और एस जो है छः नंबर लेयर, ये सबसे ऊपर का लेयर होता है, सबसे ऊपर का लेयर होता है। तो याद रखने के लिए आप जो है ऐसे भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which insulating material is used as hot pouring component for making joints in underground cable. कौन सा कुचालक पदार्थ जो है भूमिगत केबल में गर्म यौगिक की तरह डाला जाता है? ए में है आपका पोलेमिन हार्डनर, बी में है कास्ट रेजिन यौगिक, सी में है बिटुमिनस कंपाउंड और डी में है expo epoxy cast resin compound. ये चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, जिसमें जो है आपको गर्म जो है बिटुमिनस जो है कंपाउंड होता है, इसको जो है आपको उड़ेला जाता है। तो सही आंसर आपका हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका thirty one, what is the purpose of bedding insulation of UG cable. UG cable में जो है एक बेडिंग जो है इंसुलेशन का लेयर होता है, इस लेयर का जो है क्या आपका जो है पर्पस है, क्यों लगाया गया है, बेडिंग जो है क्यों लगाया गया है। ए में है protect the cable from mechanical injury, cable को यांत्रिक क्षति से बचाना, केबल को यांत्रिक क्षति से बचाने के लिए जो है आपका आर्मरिंग यूज किया जाता है। उसके बाद बी में है, देखिए इसका मतलब यह आपका ऑप्शन नहीं होगा। बी में है protect the cable from moisture and gases, cable को नमी एवं गैस से बचाने के लिए जो है इसमें आपका जो है लेड सीथेड यूज किया जाता है, यह भी आपका जो है नहीं होगा। उसके बाद आपका सी में है protect armouring from atmospheric condition, armouring को वायुमंडलीय स्थितियों से बचाना, यह भी जो है आपका नहीं होगा। आर्मरिंग को बचाने के लिए जो है बेडिंग नहीं यूज किया जाता है। उसके बाद आपका जो है इसके लिए सर्विंग यूज होता है आपका। लास्ट में है आपका डी में protect the metallic sheathed against corrosion, धात्विक कवच को क्षरण से बचाने के लिए इसके लिए जो है आपको बेडिंग का यूज किया जाता है। तो सही आंसर आपका जो है डी हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which test is conducted to locate the fault in UG cable. Underground cable जो है, भूमिगत केबल जो होता है, उसमें जो है फॉल्ट को लोकेट करने के लिए कहाँ से फॉल्ट है, इस चीज़ को लोकेशन पता करने के लिए जो है कौन सा टेस्ट किया जाता है। तो पिछले सेट में भी हम आप लोगों को बता चुके हैं। इसके लिए जो है आपका लूप टेस्ट होता है। तो इसका सही आंसर जो है लूप टेस्ट है। लूप टेस्ट के द्वारा जो है कहाँ से फॉल्ट है, किस लोकेशन से फॉल्ट है, ये पता लगाया, लगाया जाता है। तो सही आंसर हो गया आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 33, what does the number 1.40, uh, represent if a standard sorry standard conductor is designated as seven oblique one point four zero. यदि एक हुए चालक को seven oblique one point four zero से इंगित किया जाता है तो 1.40 क्या दर्शाता है। देखिए 7 का मतलब हो गया जो पहले है, यह जो है आपका कंडक्टर की संख्या को दर्शाता है, और यह जो है आपका इसका साइज को बताता है कि किस साइज का आपका केबल है, उसका कंडक्टर का साइज क्या है। तो इसमें पूछ रहा है एरिया ऑफ, ऑप्शन जो दिया हुआ है उसमें ए में है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, तो क्रॉस सेक्शन एरिया जो है यह नहीं होगा आपका। बी में देखिए रेडियस, यह भी नहीं होगा। सी में है डायमीटर ऑफ ऑल कंडक्टर, सभी चालकों का व्यास नहीं होता है, इसमें एक चालक का होता है। डी में है डायमीटर ऑफ ईच कंडक्टर, प्रत्येक चालक का, इसका मतलब जो है डी आपका जो है सही आंसर है। यह जो है जो कंडक्टर है उसमें से एक कंडक्टर का जो है व्यास, जैसे सात बट्टा जो है वन पॉइंट फोर जीरो है, इसका मतलब एक सात में से एक कंडक्टर का जो है साइज जो है वन पॉइंट फोर जीरो डायमीटर है, एम एम में है, एम एम हो या इंचेज हो जो भी हो, वो जो है आपका उसका डायमीटर है, व्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 34, what is the value of electrical conductivity of aluminium conductor. Aluminium चालक की चालकता, आपको जो है एल्युमिनियम कंडक्टर का चालकता आपको याद रखना है, कंडक्टिविटी याद रखना है एल्युमिनियम कंडक्टर का, यह आपको याद रखना पड़ेगा। इसका जो है सही आंसर होता है सी है, इसमें दिया हुआ देखिए 35 महो प्रति मीटर, तो इसको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 35, what is the rating factor of cable provided with course access current protection. Cable की अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या है। तो केबल में जो है एक्सेस करंट के लिए जो है सुरक्षा के लिए जो है आपका कारक जो होता है वो आपको 0.81, आपको जो सी आंसर है यह होता है 80 और 81% के आसपास होता है, ठीक है। इसमें दिया हुआ है आपका 0.81, तो सी आंसर है आपका, ए बी आंसर, सी और डी नहीं होगा, सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 36, what is the size of neutral conductor compared to phase conductor in UG cable. Underground cable में जो है न्यूट्रल कंडक्टर का साइज जो है फेज कंडक्टर के साइज से जो है क्या होता है, बराबर होता है, छोटा होता है, बड़ा होता है, उसके बारे में पूछा जा रहा है। जैसे आपका 4 कोर केबल है तो 3 तो फेज के लिए हो गया और चौथा जो है आपका न्यूट्रल के लिए होता है। तो ये न्यूट्रल वाला केबल का जो है इसका साइज पूछा जा रहा है। तो ए में ऑप्शन है same size of phase conductor, phase conductor के साइज के बराबर, यह नहीं होगा। बी में है आपका देखिए half size of phase conductor, phase conductor का आधा, फेज का जो साइज है उससे जो है आधा न्यूट्रल का साइज, तो ये आपका जो है सही आंसर है जो इसमें जो है न्यूट्रल का जो तार होता है वो जो है फेज से जो है आधा होता है साइज में। तो सही आंसर आपका बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the name of the tool. इस औजार का जो है जो टूल दिया हुआ है फिगर में, इसका जो है क्या नाम है या कौन सा औजार है? तो इसको बोला जाता है क्रिम्पिंग टूल। इससे जो है लग को क्रिम्पिंग किया जाता है, लग क्रिम्पिंग करने के लिए इसका यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए में है कटिंग प्लायर, नहीं होगा। बी में है वायर स्ट्रिपर, ये भी नहीं होगा। कटिंग प्लायर से काटने उटने के काम में लाते हैं हम लोग। वायर स्ट्रिपर से तार को इंसुलेशन हम लोग जो है उतारते हैं या वायर काटते भी है, छोटा छोटा पतला वायर। और क्रिम्पिंग टूल से हम लोग जो है लग क्रिम्पिंग करने का काम करते हैं। तो सही आंसर आपका जो है यहाँ पर में सी है, क्रिम्पिंग टूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the reading of micrometer. Micrometer का जो है रीडिंग क्या है? तो माइक्रोमीटर का रीडिंग देखिए यहाँ पर मैं जो आपका ये ऊपर वाला स्केल है, यह ऊपर वाला स्केल मेन स्केल होता है और नीचे वाला स्केल जो है ये सब स्केल होता है और यह जो है थिम्बल स्केल होता है। तो आपको तीनों का रीडिंग देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए मेन स्केल में चार दिख रहा है, इसका मतलब चार तो होगा ही। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं हाफ जो है क्रॉस किए हुए है, हाफ क्रॉस किए हुए है, इसका मतलब जो है फिफ्टी होगा। और उसके बाद यहाँ पर मैं देखिए आपका पाँच के सामने में ये लाइन है, इसका मतलब जो है जीरो पॉइंट पॉइंट जो है जीरो फाइव वो हो गया। तो टोटल मिला करके आप जो है इसका हो गया four point five five M M, यानी कि four point five five M M देखिए यहाँ ऑप्शन में है सी में, इसका मतलब जो है आपका सही आंसर जो है सी हो गया, four point five five M M. Next question है आपका, which method of soldering is used for repairing the vehicle body. वाहनों की बॉडी के सुधार हेतु सोल्डरिंग की कौन सी विधि प्रयोग किया जाता है? इसमें देखिए चार को विधि दिया हुआ है, डीप सोल्डरिंग मेथड है, सोल्डरिंग विथ फ्लेम है, सोल्डरिंग विथ सोल्डरिंग आयरन है और सोल्डरिंग विथ सोल्डरिंग गन है। ये चार दिया हुआ है। इसमें जो है गाड़ी का रिपेयरिंग में कौन सा यूज किया जाता है वो पूछ रहा है। तो जो गाड़ी में सोल्डरिंग किया जाता है वहाँ पर में जो है सोल्डरिंग विथ फ्लेम होता है, फ्लेम के साथ में जो है सोल्डरिंग किया जाता है। तो सही आंसर आपका बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका forty one, what is the advantage of stranded conductor over solid conductor. गुथे हुए कंडक्टर का ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है? देखिए जब कोई भी वायर को तार को छीलते हैं कंडक्टर को केबल को, तो उसमें से जो है अंदर ऊपर वाला भाग इंसुलेशन होता है, अंदर वाला भाग कंडक्टर रहता है। तो उसमें जो है कंडक्टर किसी में एक कंडक्टर रहता है, किसी में जो है बहुत सारा जो है मरा हुआ कंडक्टर रहता है। तो एक रहने से और मरा हुआ रहने से क्या जो है उसमें जो है लाभ है, यह जो है पूछ रहा है। तो देखो यहाँ पर दिया हुआ है ए में कि कॉस्ट is less, आपका जो है दाम जो है कम होगा। तो ऐसा ये नहीं है कि आपका जो है इससे जो है कॉस्ट हमारा जो है कम हो जाएगा, तो ये आपका जो है नहीं होगा। बी में है मोर फ्लेक्सिबल। देखिए जैसे ही जो है एक मोटा तार के जगह पर में बहुत सारा जो है पतला कंडक्टर उसमें दे दिया जाए तो फ्लेक्सिबिलिटी उसका जो है बढ़ जाता है। तो मोर फ्लेक्सिबल ये आपका जो है सही आंसर है। बाकी जो है इसमें से कोई आपका सही नहीं होगा, इसलिए बी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका forty two, what is the current capacity of the sixteen ampere cable if it protect by core access course access current protection. सोलह एम्पियर जो है केबल की धारा क्षमता क्या है यदि अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा द्वारा संरक्षित है? तो इसमें क्या होगा आपको निकालना है।
तो आपको इसके लिए जो है कैलकुलेशन करना पड़ेगा। आपको अभी हम पीछे क्वेश्चन में भी बताए हैं कि इसके लिए जो है आपका पॉइंट एट जीरो या एट वन से जो है आप इसको मल्टीप्लाई करें, तो उस हिसाब से आप जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो लगभग जो है आपका यह जो है बी आंसर आएगा थर्टीन एम्पियर। बी आपका इसका सही आंसर है। सोलह से ज़्यादा जो है अठारह है, ये होगा ही नहीं। और चूँकि पॉइंट एट वन से उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है, एट्टी वन परसेंट जो है ही एट्टी से एट्टी वन परसेंट के आसपास ही जो है रखा जाता है, इसलिए सही आंसर आपका बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what is the unit of quantity of electricity. बिजली की मात्रा के लिए जो है इकाई क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का जो है इसमें पूछ रहा है। तो इसमें देखिए आपका सही आंसर जो है वह जो है मात्रा के लिए जो है कुलम का यूज होता है। यहाँ पर मैं बी आपका सही आंसर है, कुलम होगा सही आंसर। इलेक्ट्रिसिटी का जो है क्वांटिटी, यूनिट फॉर क्वांटिटी जो है आपका कुलम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty four number, what is the name of soldering method. Soldering विधि का नाम क्या है, जो यह फिगर में दिया हुआ है। देखिए इस फिगर को देख करके आपको बताना है कि यह किस विधि का सोल्डरिंग है। इसमें देखिए आपका ऑप्शन है ए में डीप सोल्डरिंग, बी में है ब्लो लैंप के साथ सोल्डरिंग, सी में है सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग और डी में है तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग। तो इसमें देखिए यहाँ पर में जो है एक ये टेम्परेचर कंट्रोल के लिए लगा हुआ है और ये आपका जो है सोल्डरिंग आयरन है और ये आपका इसका स्टैंड हो गया। तो इसका मतलब इसका जो आपका ऑप्शन जो दिया हुआ है उसके हिसाब से आपका जो आंसर हो गया वो टेम्परेचर कंट्रोल सोल्डरिंग, तापमान नियंत्रित सोल्डरिंग। सही आंसर आपका जो है इसका डी है। यहाँ से जो है इसको टेम्परेचर सेटिंग करके हम इसका टेम्परेचर कंट्रोल करके और इसके द्वारा हम सोल्डरिंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका forty five, what formula is use to find electromotive force. विद्युत वाहक बल ज्ञात करने हेतु किस सूत्र का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर बता रहा है आपको electromotive force E M F. E M F के बारे में आपको बताना है कि ई एम एफ के लिए जो है कौन सा सूत्र सुटेबल है। इसमें देखिए दिया हुआ है ए में ई एम एफ बराबर potential difference minus voltage drop, B में दिया हुआ है आपका ई एम एफ बराबर potential difference plus voltage drop और सी में दिया हुआ है ई एम एफ बराबर potential difference plus voltage drop by two और डी में दिया हुआ है ई एम एफ बराबर potential difference plus two into voltage drop. तो इसका जो सही आंसर है आपका वो बी आपका सही आंसर है। ई एम एफ बराबर होता है potential difference plus voltage drop. जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस हो गया वो और जो आपका वोल्टेज ड्रॉप हो गया वो, ये दोनों को आप जोड़ दीजिएगा तो आपको ई एम एफ के बराबर होगा। तो सही आंसर हो गया आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी सिक्स नंबर। फोर्टी सिक्स में देखिए दिया हुआ है what is the current rating factor for close access current protection of cable. Cable की पास की अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या है। देखिए यहाँ पर मैं इसका जो की पॉइंट है आपका पूछ रहा है कि धारा रेटिंग कारक जो आपका यहाँ पर मैं दिया हुआ है करंट रेटिंग फैक्टर, ये आपको बताना है और किसके लिए बताना है। तो यहाँ पर मैं देखिए दिया हुआ है close, close access current protection cable.
Close access current protection cable के लिए जो है आपका धारा रेटिंग कारक क्या है? तो इसका सही आंसर है आपका सी 1.23। आपको याद रखना पड़ेगा कि जब एक्सेस करंट के लिए पूछेगा उस टाइम में जो है 1.23 से जो है आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्वेश्चन है आपका what is the disadvantage of solid conductor compare to standard conductor. ठोस चालक की गुथे हुए चालक की तुलना में क्या हानि है? देखिए यहाँ पर मैं आपको ध्यान देना है क्या पूछ रहा है, तो डिसएडवांटेज किसका, सॉलिड कंडक्टर का, किससे तुलना कर रहा है, स्टैंडर्ड कंडक्टर से। तो इसमें जो है आपका जो सॉलिड कंडक्टर होता है वह जो है आपका हार्ड होता है और स्टैंडर्ड कंडक्टर होता है वह जो है आपका लचीला होता है। तो यहाँ पर मैं हानि पूछ रहा है, तो हानि में इसका मतलब जो है देखिए ऑप्शन ए में दिया हुआ है आपका कि कम कठोरता, कम कठोरता, बी में दिया हुआ है कम लचीलापन, सी में दिया हुआ है कम गलनांक और डी में दिया हुआ है कम यांत्रिक शक्ति। तो जैसे ही आपका केबल जो है सॉलिड कंडक्टर हो जाएगा उसमें जो है लचीलापन आपका जो है कम हो जाएगा। इसका मतलब आपका सही आंसर जो है बी है यहाँ पर में कम लचीलापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 48, what is the name of the soldering method. Soldering विधि का नाम क्या है? जो ये फिगर में देखिए सोल्डरिंग विधि दिखाया गया है, इसका नाम पूछ रहा है किस टाइप का सोल्डरिंग विधि है। ए में आपका ऑप्शन है डीप सोल्डरिंग मेथड, बी में है आपका soldering with blow lamp, blow lamp के साथ सोल्डरिंग, सी में है soldering with soldering gun, soldering gun के साथ सोल्डरिंग, और डी में है आपका टेम्परेचर कंट्रोल सोल्डरिंग, तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग। तो आप जो इस फिगर में देख रहे हैं यह जो फिगर है यह सोल्डरिंग गन का फिगर दिया हुआ है, सोल्डरिंग गन का फिगर दिया हुआ है। तो आपका ऑप्शन जो है सी में ऑप्शन है सोल्डरिंग विथ सोल्डरिंग गन, यानी कि आपका सही आंसर जो है सी हो गया, सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 49, what is the cause for cold solder defect in soldering. Soldering में ठंडे सोल्डर दोष, देखिए ठंडे सोल्डर दोष, ये सोल्डरिंग का एक प्रकार का फॉल्ट है जिसको जो है कोल्ड सोल्डर डिफेक्ट बोलते हैं। कोल्ड सोल्डर डिफेक्ट यह जो है का क्या कारण है, किस कारण से जो है कोल्ड सोल्डर डिफेक्ट होता है। तो देखिए ए में आपका ऑप्शन है अत्यधिक उष्मन, एक्सेसिव हीटिंग, बी में है इनसफिशियंट हीटिंग और पर्याप्त उष्मन, और सी में है incorrect use of solder, solder का गलत प्रयोग, और डी में है आपका हाई वाटेज सोल्डरिंग आयरन, उच्च वाट सोल्डरिंग आयरन। तो देखिए यह जो है कोल्ड सोल्डर डिफेक्ट जो है यह आपका जो है सोल्डरिंग आयरन अगर सही से प्रॉपर हीटिंग नहीं हुआ है, प्रॉपर टेम्परेचर नहीं दे पा रहा है, तो इस प्रकार का दोष होता है। इसका मतलब इसको जो है बोला जाता है अपर्याप्त उष्मन, इनसफिशियंट हीटिंग, मतलब सही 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 से आपका जो है प्रॉपर हीट आपका नहीं हो पाया है, जिसके कारण से किस प्रकार का फॉल्ट आ रहा है। तो सही ऑप्शन आपका जो है इसका बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 50 number, what happens to the volt meter if it is connected as an ammeter. क्या होता है यदि वोल्ट मीटर को एमीटर के तरह जोड़ा जाए। देखिए आपके पास में एक वोल्ट मीटर है और उसको जो है बोला जा रहा है कि जिस प्रकार से आप एमीटर का कनेक्शन करते हैं उस प्रकार से कनेक्शन कर देंगे तो क्या होगा। इसका मतलब आपको एमीटर के जगह पर अगर हम वोल्ट मीटर लगा देंगे तो क्या होगा। यहाँ पर मैं देखिए दिया हुआ है ऑप्शन में आपका ए में लो रीडिंग, कम रीडिंग देगा, बी में दिया हुआ है नो डिफ्लेक्शन, कोई डिफ्लेक्शन नहीं देगा, सी में दे रहा है मीटर बर्न्स आउट, मीटर जल जाएगा, और डी में दे रहा है ओवर शूट डिफ्लेक्शन, परे विचलन। तो देखिए क्या होता है कि आप जान रहे हैं कि जो वोल्ट मीटर होता है, वोल्ट मीटर में एक जो है रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है, उसमें उच्च प्रतिरोध का जो है मान का एक रेजिस्टेंस उसमें रजिस्टर जोड़ दिया जाता है। और इसको आप जानते हैं कि पैरेलल में कनेक्शन किया जाता है। और एम मीटर को जो है सीरीज में कनेक्शन किया जाता है, उसका प्रतिरोध जो है कम होता है। तो यहाँ पर जैसे ही आप जो है वोल्ट मीटर को एम मीटर की तरह जो कनेक्शन कर देंगे तो उसका जो है मीटर को कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, केवल आपका जो है क्या होगा, रीडिंग जो है वो कम रीडिंग देगा, लो रीडिंग देगा। तो आपका सही आंसर जो हो गया वो ए हो गया, लो रीडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 51, which is the example for course access current protection. अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या उदाहरण है? देखिए इसमें आपको ध्यान देना है कि कोर्स एक्सेस पूछ रहा है, कोर्स एक्सेस करंट प्रोटेक्शन। तो कोर्स एक्सेस करंट प्रोटेक्शन जो है का उदाहरण कौन सा है? तो इसमें देखिए आपका ऑप्शन में दिया हुआ है ए में एम सी बी, बी में है एम सी सी बी और सी में है एच आर सी फ्यूजेज और डी में है रिवायरेबल टाइप फ्यूज यूनिट। तो इसका जो है सही आंसर आपका जो है डी है, रिवायरेबल टाइप फ्यूज यूनिट, पुनः तार बांधने योग्य जो है फ्यूज यूनिट जो आप लोग किटकैट फ्यूज में बांधते हैं, रिवायरेबल फ्यूज, इसका जो है आपका कोर्स एक्सेस करंट प्रोटेक्शन जो है के लिए जो है यह फ्यूज जो है आपका एग्जाम्पल है। तो सही आंसर आपका हो गया डी। क्वेश्चन है आपका 52, which conductors are used for distribution line. विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर उपयोग होता है? डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जो आपका जो है ट्रांसफार्मर से लेकर के और आपके घर तक के जो सप्लाई आता है पोल के ऊपर से, उसके बारे में जो है पूछा जा रहा है। तो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में जो है कौन सा वायर यूज किया जाता है, कौन सा? तो यहाँ पर ए में देखिए इंसुलेटेड कंडक्टर, बी में है इंसुलेटेड सॉलिड कंडक्टर और सी में है बेयर कंडक्टर और डी में जो है दो core cable, two core cable. तो अभी आपका जो है वर्तमान में इंसुलेटेड कंडक्टर भी प्रयोग होता है, लेकिन यह जो है कम कैपेसिटी के लिए जो है प्रयोग किया जाता है। और जनरली जो पूर्व से प्रयोग होते आया है उसमें आपका जो है बेयर कंडक्टर प्रयोग होते आया है। नंगा तार पोल के ऊपर से जो आप देखते हैं चार नंगा वायर आता है, तीन फेज का और एक न्यूट्रल का, तो इसको बोलते हैं बेयर कंडक्टर। तो सही आंसर जो है आपका सी होगा और एग्जाम में आपको यही देना है, या नहीं कि आजकल जैसे आपका इंसुलेटर दे रहा है तो वो दे दीजिएगा तो गलत हो जाएगा, चूँकि आंसर जो है जो फिट किया हुआ रहता है बुक में वही जो है आपका आंसर माना जाता है, इसलिए आप इसका आंसर सी ही देंगे, सी आपका सही आंसर है। और यह जो है आपका इस सेट का जो है लास्ट क्वेश्चन था। तो आपको कहीं पर भी कोई समझने में दिक्कत होता है तो कमेंट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.